नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी NCB मुंबई में धारावी मुंबई में ड्रक्स की आपूर्ती करने वाले एक अंतराजरी या ड्रक्स तसकरी सिंदिकेट का भांडा फोर किया है NCB द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार चार दिनों में चलाए गए एक समनिवित अभियान में पाच लोगों को गिरफतार भी किया गया है मुंबई ठाने और नवी मुंबई में कुल 1407 CBCS बोतले और 6000 नाइट्रो जेपान टैबलेट अवेद रूप से डाइवर्ट की गई NCB द्वारा पुस्ठी की गई NCB के पास आंतरिक स्थोत्रों से जानकारी थी कि मुंबई स्थित्थ एक सिंडिकेट अवेद रूप से डाइवर्ट की गई दवा दवाओं की अंतर राज्जीय तसकरी में सक्रिय रूप में शामिल था जाज के दौरान NCB के अनुसार कुरेशी और कुरेशी की पैचान नवी मुंबई के खोपर कहराने में रहने वाले एक जोड़े के रूप में की गई थी जो कथित तोर पर दवाओं की खरीद और आपूर्ती का काम कर रहा था बाद में पता चला कि वेखोपर कहराने के ठीकाने पर ड्रग्स टोर करते थे इसके अलावा वे मुख्य रूप से धारावी मुंबई में दवाओं का वितरन कर रहे थे विशिष्ट आउटपूट के अधार पर उनके कबजे से CBCS की 920 बौतले जब्द की गए NCP द्वारा गिरफतार किये गए दमपत्ती ने खुलासा किया कि वेख पूश्टाच के दोरान आर सिंग नाम के व्यक्ति से ड्रग्स खरीदते थे NCP के मुताबिक सिंग को पकड़ने के लिए सायन्स से जाल विछाया गया था जल्द ही सिंग को पकड़ लिया गया और उसने ऑपरेशन और स्ट्रीट लेवल पेडलिंग में एक वाहक के रूप में अपनी भागीदारी कबूल कर ली वह दवाओ की आवाजाही और वितरन के लिए अन्य व्यक्तियों को रसत सहायता का प्रबंदन भी कर रहा था उक्त तीन लोगों से पूश्ताच के बाद नशीली दवाओ के सौधे की और जानकारी हाथ लगी है मीरा रोड से एक और डिस्ट्रिब्यूटर मिला उसी के आधार पर ठाने इलाके के मीरा रोड में गोपनी निगरानी रखी गई इसके बाद की खूफिया जानकारी से पुश्टी हुई है कि डी कौशल नाम का एक व्यक्ति हैंड ओवर की खेप लेकर आ रहा था जैसे ही संदिग मीरा रोड ठाने पहुचा उसे तुरंत रोक लिया गया और 6000 नाइटो जैपान की गोलिया और साथ सीवी सीएस की बोटले बरामत की गई आगे की जाच के दोरान मुंबई के कांधिवली इलाके में रहने वाले पांडे नाम के एक व्यक्ति की पहचान की गई वह मुंबई में खरीद और अवैद दवा आपूर्ती में शामिल था कुशल प्रबंदन और विसिष्ट खूफिया जानकारी ने पुष्टी की कि उन्हें 12 दिसंबर को सीवी सीएस की एक खेप पहुचानी थी तुरंत एक और अनुवर्ती फील्ड ओपरेशन शुरू किया गया टीम उक्त डिलीवरी के लिए पांडे के आने का इंतजार कर रही थी थोड़ी ही देर में पांडे ने अपने आगमन की पुष्टी की और जैसे ही NCB की टीम ने खेप के साथ उनकी उपस्तिती की पुष्टी की उन्हें पकर लिया गया तलाशी के दौरान उसके पास से CBCS की 480 बोतले बरामत की गई जाच ने संकेत दिया कि सिंडिकेट के अंतराजी आपूर्ती करताओं के साथ संबंध है और धारावी के माध्यम से ड्रक्स की खरीद की जा रही थी कुछ हारोपितों को पुलिस पहले से ही गिरफतार कर चुकी है